नमस्कार, KDRs में अपका स्वागत है। आज हम दूद के फाइदों के बारे में जानने वाले हैं। इंसान का सबसे पहला आर दूद ही होता है। और भार्दियों को दूद और दूद से बनी चीजे हमेशा से ही प्रियर रहे हैं। लेकिन दूद सिर्फ सिहत के लिए नहीं बल्कि सुंदरी के लिए भी बेदद अच्चा होता है जिस प्रकर दूद एक आदमी को बड़ा होने में मदद करता है उसी प्रकर से उसमें मौज़ित प्रोटीन और विटामिन तवचा के लिए बहुत उपयूगी होती है दूद का प्रयोग करके चेहरे को निकारा जा सकता है और कई सारी तवचा समस्याओं से भी छुटकर आपाया जा सकता है दूद के प्रयोग से चेहरे की सुंदरता में कैसे चार चान लगाया जा सकते है कच्चे दूद को गुलाब जल में मिला कर चेहरे पर लगाने से ठंडे पानी से दूल दे तो चगुला भी और नर्म हो जाएगी इसके आलावा दूद में थोड़ा सा नमक मिला कर चेरे पर सुबर शाम लगाने से मुहासे भी दूर होते हैं एक और तरीका है मुहासी दूर करने के लिए आधा चमच काला तील और आधा चमच सरसर वारिक पीसकर दूद में मिला कर मुहासी पर लगाने से मुहासे समक्त हो जाते ही ओंट अगर काली हो गए हो तो दूद को ओंटो पर लगाने से काला पंदूर होता है अगर आपके ओंट पड़ गए है तो रात को सोने से पहले एक भूंद गुलब जल और एक भूंद निम्मू का रस दूद की मलाई में मिला कर लगा ले इससे रहात मिलती है बादाम बेसन गाजर का रस दूद में मिला कर उप्टन की तरह लगाने से तो चमे निखार भी आता है नाकनों को सुंदर बनाने के लिए कुछ देर तक दूद में बिगो कर रखे बरतन साफ करने से हाथ खुर्दुरा हो जाता है इन पर दूद में निम्मू का रस मिला कर लगाने से दूद और इसमें मोजद घुनकारे ओवयों का उपयोग लगबख हर एक संदर्य उत्पाद में किया जाता ही लेकिन घर पर दूद से संदर्य को निकारने के लिए इसकी द्वारा बनाई जाने वाले लेप और वीडियों को सही जानकारी कर आप दमक्तितों चार और निकार प्राप्त कर सकती हैं आपको पोस्ट पसंद आई तो हमें जरूर बताई नई और उपयोगी जानकर का इंतजर के दिए धन्यवाद